Hello guys, welcome to Sole Juggler. तो आज इस वीडियो में मैं tripod OSAKA OS 550 की unboxing करने जा रहा हूँ। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो गाइस, इसकी unboxing स्टार्ट करते हैं। उससे पहले इसमें जो जो दिया हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें दिया हुआ है मैक्स हाइट इसकी 1365 mm है और मिनिमम हाइट 415 mm है। फोल्डेड हाइट है 425 mm और मैक्स ट्यूब डायमीटर 17.5 mm है और नेट वेट इसका है 480 जी और मैक्स लोड है 255 kg का। तो और क्या दिया हुआ है इसमें है, चलो देख लेते हैं। अच्छा, ये स्मार्टफोन के लिए, एक्शन कैम के लिए, कैमरा और आईपैड, इसके लिए सपोर्ट करता है ये tripod. तो गाइस, मैंने ये अमेज़ोन से लिया है। अगर आपको भी लेना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहाँ जाके परचेज़ कर सकते हैं। इसके अभी प्राइस अमेज़ोन में 1049 चल रही है। तो चलो गाइस, इसकी unboxing स्टार्ट करते हैं। कहाँ से ओपन होगा? ठीक है, यहाँ से हो रहा है। ठीक है, खुल गया। देखते हैं गाइस इसमें क्या क्या मिल रहा है। ओके, ये tripod स्टैंड का कवर मिला है इसके साथ, इसको अभी रख देते हैं। और कुछ है क्या इसमें? क्या है इसके साथ? एक और चीज़ मिली है, होल्डर भी इसके साथ मिला हुआ है। इसको मैं साइड में रख देता हूँ। इसको पहले मैं खोल के देखता हूँ इस बार होल्डर कैसा मिला है। जैसे कि आप देख रहे हो कि होल्डर काफ़ी अच्छा मिला है, ठीक है। और इसके साथ ओके, ये कनेक्ट करने के लिए, इसके लिए मैं ये वीडियो में बाद में आपको बताता हूँ कि इसको कैसे कनेक्ट करते हैं। तो फिर इसको साइड में रख देते हैं। तो जल्दी से मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिया हुआ है। अगर इसकी टेक्निकल डिटेल्स की बात की जाए तो ये सोनिया ब्रांड का है, मैन्युफैक्चर ओसाका है, मॉडल OSAKA OS 550 का है और ये कंपैटिबल है मोबाइल फ़ोन्स और डीएसएलआर कैमरास के लिए और इसमें बैटरी की ज़रूरत नहीं है। अगर इसकी मटेरियल की बात की जाए तो ये एल्यूमिनियम मटेरियल का है और ये इंडियन ब्रांड है और इसका वेट है 800 ग्राम। तो चलो गाइस, मैं अब ये बता देता हूँ कि इसमें होल्डर कैसे फिट करते हैं।
इसको लेते हैं। यहाँ बैक साइड में एक पॉइंटर दिया हुआ है, वहाँ आपको लगाना पड़ेगा। एक मिनट, ठीक है। यहाँ जो है इसमें से आप घुमा लोगे तो ये 80 परसेंट टाइट हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, ये बैक साइड में एक पिन दिया हुआ है, उसको जस्ट राइट या लेफ़्ट साइड में ऐसे लगा देना टाइट। अब देखोगे अगर आप तो ये अच्छे से टाइट हो गया होगा। अब मैं ये दिखाता हूँ आपको कि इसको स्टैंड में कैसे लगाते हैं। यहाँ एक आपको क्लिप दिख रहा होगा, इसको जस्ट लेफ़्ट साइड ऐसे करके इसको, एक मिनट, ऐसे भी नहीं लग रहा, ये ऐसे, ये ऐसे लग जाएगा और इसको ऐसे छोड़ दोगे तो ये टाइट लग जाएगा। तो गाइस मैं इसको मोबाइल लगा के आपको दिखा देता हूँ कि कैसे लगाते हैं। यहाँ पे एक इसको हम लोग ऊपर नीचे इसको ऐसे कर सकते हैं, तो कोई भी मोबाइल इसके लिए फ्लेक्सिबल है, हम लोग लगा सकते हैं। इसको अगर मैं लगाऊं मोबाइल को, ये देखिए ये मोबाइल ऐसे लग जाता है। और इसकी खासियत ये है कि ये थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी घूम सकता है। आपको नीचे करना है तो नीचे कर सकते हो, को ऊपर करना है तो ऊपर कर सकते हो। और ये भी नहीं कि ये वेट एडजस्ट नहीं कर पाता, ये अच्छे से वेट एडजस्ट कर सकता है। यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है जिसके थ्रू आप पहले इसको एडजस्ट करके इसके थ्रू आप एडजस्ट कर सकते हो, आपको 360 घुमा सकते हो। आपको जहाँ जाना है वहाँ जाके इसको जिस पोजीशन में रखना है उस पोजीशन में रख के आप इसको ऐसे घुमा सकते हो। फिर यहाँ से आपको बस इसको टाइट करना है, ये आप देख पा रहे हो तो ये आपको दिख सकता है। तो गाइस आप लोग इसको और हाइट इसकी बढ़ा सकते हो। एक तो स्टैंड से तो बढ़ा ही सकते हो, इसके जो स्टैंड्स दिए हुए हैं। मैं एक और चीज़ बता दूं कि ये जो स्क्रू है अगर आप इसको लूज़ करोगे, ठीक है, तो इसको जितना आपको हाइटेड रखना है आप देख पा रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है, ये आप इतने तक इसकी हाइट बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं इसके फुल साइज आपको दिखा देता हूँ।
जैसे कि आपको मैंने पहले बता चुका हूँ कि इसकी मैक्सिमम हाइट 1365 mm है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you.